नमस्कार आप सभी को, मैं पुष्पा शर्मा और आप देख रहे हैं संसार क्रांति। दोस्तों, इस वक्त एक बार फिर से आप मेरे साथ सोनीपत के लहराना गांव से लाइव जुड़ चुके हैं। और मामला क्या है मैं आपको बता दूं कि हरियाणा में अवैध शराब का जो धंधा है पूरे जोरों शोरों से चलता है और पुलिस प्रशासन भी जो है अपराधियों को पकड़ने में कहीं ना कहीं नाकामयाब है। अगर हम मीडिया के आंकड़ों की बात करें तो हरियाणा में जहरीली शराब पीने के कारण हर साल तकरीबन 1500 मौतें जो <clears throat> है लगातार होती रहती हैं, लेकिन फिर भी पुलिस प्रशासन की अब पुलिस प्रशासन जो अपराधियों को पकड़ने में नाकाम रहता है। एक बड़ा मामला, एक बड़ा मामला जो लहराड़ा से निकल कर आया है, शौकीन लहराड़ा गांव का रहने वाला पुत्र चांद <clears throat> शौकीन लहराड़ा गांव का रहने वाला था, पंकज जो था कालूपुर गांव का रहने वाला था। दूसरे पक्ष ने अवैध शराब बिक्री के शख्स में शौकीन और शौकीन और पंकज को इतनी बुरी तरीके से पीटा कि ढाई महीने जिंदगी और मौत से जूझते हुए शौकीन ने आज अस्पताल में दम तोड़ दिया। लहराड़ा गांव के जो वासी हैं, जो उनके माँ बाप हैं, जो परिवार वाले हैं, उनकी बॉडी को उन्होंने यहाँ पर रखा हुआ है। उन्होंने कम से कम पैंतीस कम से कम से कम पैंतीस आरोपियों के नाम जो है पुलिस स्टेशन में एफआईआर में जाकर दर्ज करवाए, लेकिन पुलिस के द्वारा जो हमें जानकारी मिली है अभी तक एक दो अपराधी को ही गिरफ्तार किया गया, बाकी अपराधी क्यों खुले घूम रहे हैं, एक बड़ा काफी बड़ा सवाल यहाँ पर उठता है। परिवारजनों का कहीं ना कहीं आरोप है कि पुलिस प्रशासन ने काफी मोटी पैसे के रिश्वत के रूप में खाए, इसलिए अपराधी जो है खुलेआम घूम रहे हैं। आप देख सकते हैं कि पूरा लहराड़ा गांव और उनके परिवार वाले इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। चलिए बात करते हैं और जानते हैं कि पूरा पूरा मामला क्या है। जी सर,
हाँ जी, ये मेरा नाम वसीम है जी और शौकीन मेरा रिश्तेदार है, जीजा है मेरा।
सर अपना नाम बताएं पहले। हम्म,
तो मैंने तो आज वो दुख देखा है जो एक भाई कभी अपनी ज़िंदगी में ना देखे किसी के भी लिए। तो मैं आपकी शुरुआत से आपको तफसील से बताता हूँ। बात है तीन महीने पहले की 18 जून की। 18 जून को क्या हुआ कि इन लोगों की मारपीट हो गई। इसको हम मारपीट का नाम नहीं देंगे, इसको हम मॉब लिंचिंग का नाम देंगे जी। एक लिंचिंग उस तरह की ब्रूटल लिंचिंग के एक दो आदमियों को 35 लोग मारने के लिए आते हैं और 35 लोग सरिया से, लाठी से, डंडे से उन लोगों को मारते हैं बहुत बुरी तरह। तीन महीने तक वो लोग हॉस्पिटलों में डॉक्टरों के द्वारा उनका ट्रीटमेंट होता है, हाथ पैर जोड़ते हुए उनके परिवार वाले डॉक्टर्स उनका ट्रीटमेंट करवाते हैं, बट उनकी हालत ये नहीं थी कि वो संभल पाए। आज एक ये हालत है कि एक तो उसमें से आज एक्सपायर कर गया जो मेरा खुद का जीजा है, एक के एक पैर ऑलरेडी कट चुका है, दूसरे की कटने की नौबत है जी, और दोनों हमारे देश के जो प्रतिष्ठित हॉस्पिटल है वहाँ पर एडमिट है जी, सरकारी हॉस्पिटल्स के अंदर। परिवार वालों से जितना बन पाया उतना किया। गरीब फैमिली है, कोई भी मतलब इस कंडीशन में नहीं है कि उनके ऊपर ज़्यादा एक्सपेंसेस कर पाते। अब मैं आता हूँ जी हमारे पुलिस प्रशासन के ऊपर। उनको तो जी हाथ जोड़ के मैं नमस्कार करता हूँ पुलिस प्रशासन के ऊपर। एक मजाक बताता हूँ पुलिस प्रशासन ने जो मजाक किया है। पुलिस प्रशासन ने मजाक किया है, एक आपराधिक गतिविधि का आदमी जो इसमें बिल्कुल डायरेक्टली इन्वॉल्व है, पुलिस प्रशासन कहता है जी फरार चल रहा है और वो रेगुलर थानों के अंदर विजिट कर रहा है, सदर थाने में विजिट कर रहा है, चाय कॉफ़ी पी रहा है पुलिस वालों के साथ बैठकर। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ, अगर मैं गलत हूँ मेरे मुंह पर कालिख पोत देना। मैं ये पूछना चाहता हूँ, क्या थानों के सीसीटीवी कैमरा चेक हो सकते हैं कि वो गति आपराधिक गतिविधि के लोग थानों के अंदर विजिट करते हैं और पुलिस वाले कहते हैं फरार चल रहे हैं, ये मजाक चल रहा है थानों के अंदर। इस तरह एक जो परिवार है, पीड़ित परिवार, किस तरह न्याय मिलेगा पीड़ित पीड़ित परिवार को? मेरी आप सब लोगों से हाथ जोड़ के गुजारिश है, एक भाई होने के नाते, एक बेटा होने के नाते, ये इंसाफ मेरे लिए करा दो, क्योंकि पुलिस वालों से तो ऑफिसों में बैठ के डील होती है जी, पकड़ा नहीं जाता, डील होती है कि जी तेरी बोली कितने की है, दस लाख की, तेरे को तेरा नाम कट जाएगा। तेरी बोली कितने की जी, पंद्रह लाख की, चल तेरा भी नाम कट जाएगा। पीड़ित परिवार को बुला के धमकाया जाता है, केस ले लो वापिस, ये तो आपराधिक वाले लोग हैं, आपको खत्म कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। ये न्याय रहेगा जी हमारे देश में तो आजकल।
सर, इसमें आप इस मामले में कौन कौन शामिल है, किसका नाम आपने लिया है?
मैं बताऊं जी, मैं तो हूं जी रिश्तेदार, मुझे तो इनके गांव का हूं नहीं, ना तो मैं लोगों को जानता।
हम्म।
लोगों को जानने वाले जो यहाँ के मौजूदा है, इनके खुद के भाई, इनके खुद के भाई को मैं आपके सामने पेश करता हूँ, उनके नाम बताए गए एक एक के, जो उनके उर्फ नेम भी है, जो बदमाशी वाले नाम है उनके, जो रियल नेम है वो भी बताएगा जी।
आगे आए, सामने आए जो जानते हैं जल्दी से। जी। बुला के लेके आओ।
ये राजी उनका भाई, सगा भाई है।
जी बताइए कौन कौन अपराधी जो इस मामले में शामिल है और किनको अभी तक पकड़ा गया है?
इसमें दीपक है और एक पिन्ना मुडलाने का, एक भूखा भैयापुर से और एक मोनू कुलेड़े गांव का, और इनके जो दोस्त बुलाए ना बाहर से उनको मैं जानता नहीं हूँ।
हम्म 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 हम्म
और एक इसका पिताजी है संजय टेकन का जो बोलते हैं उसको, लराड़ा गांव से है वे, इनको जानता हूँ बस मैं इतना।
हम्म हम्म हम्म। तो इनके साथ में जो रहने वाले जो बाहर से बुलाए गए उनमें से भी किसी को जानते हैं?
नहीं नहीं, उनको यही जानते हैं, यही लेके आए गाड़ी में बिठा के, यही लेके आए थे।
हम्म
तीन चार गाड़ी भर के आई हुई थी और चार पांच बाइक भी थी जो मौके से वो मार के भाग गए वहीं से।
हम्म हम्म। तो सर ढाई महीने का वक्त हो चुका है, पुलिस प्रशासन के द्वारा क्या कार्रवाई अभी तक की गई, किसको गिरफ्तार किया गया है?
कार्रवाई तो कुछ नहीं हुई, जो अन्य है जो मारने में थे, जो बाहर के बंदे थे, वे पाँच छः अंदर कर दिए हैं, एक दीपक उठा लिया है और किसी को उठा नहीं रहे, सब रोड पे घूम रहे हैं ऐसे ही।
हम्म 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 हम्म
हम जाते हैं एसपी के पेश पेश होने के लिए, वहीं पे आगे खड़े पाते पहले हमारे को वे।
हम्म। जैसे कि लहराड़ा गांव के नज़दीक भैयापुर गांव पड़ता है कि आपने जो नाम लिया है भैया देवेंद्र उर्फ भूखा, तो क्या गिरफ्तारी हुई है उसकी अभी?
हाँ जी। नहीं जी, ऐसे ही घूम रहे सब,
और जो पिन्ने का जो आपने नाम लिया उसकी?
कोई भी नहीं अभी तक, सब ऐसे ही घूम रहे।
तो इसमें मेन कौन कौन है दोबारा बताएं एक बार जरा।
मेन दीपक है, संजय है, भूखा है, मोनू कुलेड़िया है और एक पिन्ना मुडलानिया, मेन ये है।
हम्म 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 हम्म। और गिरफ्तारी अभी तक सिर्फ दीपक की हुई है।
दीपक की हुई है।
फिर पुलिस प्रशासन का क्या कहना है बाकी अपराधियों के बारे में?
भाई यही कहते दो तीन दिन का टाइम दो, दो तीन दिन का टाइम दो, यही काम हो रहा है बस।
हम्म हम्म। तो क्या मांग आप पुलिस प्रशासन से करते हैं और क्या कुछ आपकी कार्रवाई जो है आगे रहेगी?
हम तो यही चाहते सबको उठाओ और उनको अंदर करो, जो जो इसमें है, जो नहीं है उसको छोड़ दो, पर जो है उसको अंदर जाना चाहिए वो।
हम्म हम्म
ये पैसा खा रखा है, बोले ये नहीं है, ये तो वहाँ इसकी लोकेशन वहाँ की आ रही है। अब तो मैं अपना फ़ोन लेके सिटी थाने में रख देता हूँ और मैं कहीं आदमी को मार के आ जाता हूँ। मैं बोलता मेरी लोकेशन तो थाने की, मैं थाने में था, मैं तो था ही नहीं।
हम्म, हम्म। तो डेड बॉडी जो अभी आप लेकर आए हैं, मैं समझ सकती हूँ कि आपके परिवार पर बहुत दुख की घड़ी है, आप छोटे भाई हैं उनके, आपका दुख मैं समझ सकती हूँ, लेकिन क्या कुछ कार्रवाई सर जो अभी आगे रहने वाली है?
अभी तो कुछ नहीं है, पुलिस वाले बताएँ क्या कार्रवाई करेंगे। अब तो बोल रहे अब तीन दिन का टाइम दो, तीन दिन का टाइम, दो महीने हो गए टाइम देते देते तो।
हम्म।
अभी वो दफना देंगे इसको, उसके बाद फिर कोई कुछ नहीं होना, हम चप्पल घिस रहेंगे थानों में, हमारी कोई कार्रवाई होनी नहीं, हमारी सुनवाई होनी।
आप देख सकते हैं कि हरियाणा सरकार के लिए बहुत ही शर्म की बात है कि किस तरीके से अपराधियों द्वारा कि युवक की अवैध शराब की बिक्री के शक में मारपीट कर हत्या कर दी जाती है और अपराधी अब तक ढाई महीने हो चुके हैं लेकिन खुले घूम रहे, कोई भी कार्रवाई जो उनके खिलाफ यहाँ पर नहीं की गई है। मेन जो नाम इन्होंने लिया है देवेंद्र उर्फ बुक्का की अगर हम बात करें तो काफ़ी कुख्यात अपराधी जो है ये रहा है और काफ़ी आपराधिक मामलों में इसका नाम रहा है। <clears throat> पिन्ने की बात करें तो उसका नाम भी काफ़ी आपराधिक मामलों में रहा है। हाँ, तीसरा अपराधी कौन है इसमें?
मोनू को लेड़ेगा।
मोनू के लेडी की किलोड़ी के बारे में भी कोई इसका भी कुछ आपराधिक मामला रहा है सर।
हाँ ये भी है, काफ़ी मुकदमे इस पे भी।
ओके, अभी यहाँ पर मौके पर पुलिस प्रशासन में कौन कौन मौजूद है? ऐसा चूंकि गाड़ी खड़ी है, ऐसा साहब है तो चलिए बातें करते हैं, पूछते हैं क्या कुछ कार्रवाई रही आई है मेरे साथ।
मैं नहीं जानता मैं।
तो अभी आप देख सकते हैं लहराना गांव से इस वक्त आप मेरे साथ लाइव जुड़े हुए हैं और मौके पर मैं कैमरामैन से कहूंगी कि दिखाया जाए पुलिस प्रशासन यहाँ पर मौजूद है। परिवार वालों ने <coughs> सॉरी परिवार वालों ने पुलिस प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाए हैं कि पुलिस ने इस मामले में काफ़ी मोटी रिश्वत जो है खाई है और कोई भी कार्रवाई जो है पुलिस प्रशासन के द्वारा नहीं की जा रही है। सामने आप देख सकते हैं कि पुलिस प्रशासन मौजूद है, चलिए उनसे बात करते हैं, जानते हैं पूरा मामला क्या है। <clears throat> नमस्कार सर।
नमस्ते जी।
हाँ सर, क्या कुछ मामला है और क्या कुछ जानकारी आप जुटा पाए? ढाई महीने इस वारदात को हो चुके हैं और क्या कुछ कार्रवाई आपके द्वारा रही है?
ढाई महीने पहले ये झगड़ा हुआ था, उसमें एफ I R दर्ज हो गई थी।
हम्म।
उसके अंदर छह आदमी अरेस्ट हो चुके हैं पहले और
कौन कौन अरेस्ट हो चुके हैं?
अब फिलहाल मेरे नाम ध्यान नहीं है।
हम्म।
और आज इसकी लड़के की डेथ हो गई उन्हीं चोटों से। मुकदमा धारा तीन सौ दो ऐड कर दी गई है। और जी
तीन सौ दो लगाई है सर आपने। हम्म।
और नियम अनुसार कार्रवाई जारी है।
हम्म। सर इनका कहना कि जो मेन अपराधी है वो तो खुले घूम रहे हैं, जो आपने जिनको अंदर डाला है वे तो वैसे ही हैं।
वो जांच का विषय है और जिस जांच के अंदर दोषी आए हैं अंदर दे दिया, जो बाहर रह रहे हैं उनके ऊपर
इन्होंने इन्होंने जो मेन अपराधी है, एक तो भैयापुर गांव का रहने वाला देवेंद्र उर्फ भुक्का का नाम लिया है, सूर्य वो पिन्ना पिन्ने का नाम लिया ना आपने, पिन्ने का नाम लिया, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
उनके ऊपर जांच हो रही है और वो दोषी हैं तो अंदर जाएंगे और सख्त से सख्त सजा होगी।
हम्म। ढाई महीने तक अभी जांच ही हो रही है आपकी?
नहीं, जांच तो अब ये इंजर्ड था तो इसकी जो हॉस्पिटल डॉक्टर की रिपोर्ट वगैरह के वेट में जांच ही चल रही है।
वो तो सर पहले दिन ही आ गई थी हॉस्पिटल की रिपोर्ट, तो ढाई महीने में क्या कुछ कार्रवाई की आपने वो बताइए।
ढाई महीने के अंदर छह आदमी अरेस्ट कर लिए गए और बाकी जो रह रहे हैं उन पर गिरफ्तार।
जो मेन आरोपी के सर इन्होंने नाम लिए परिवार वालों ने, उसमें से कौन कौन आपने अरेस्ट किया वो बताइए मुझे।
मैंने नया ज्वाइन किया है और मुझे ये पता छह आदमी गिरफ्तार हो लिए, जो बाकी रहे।
नया आपने कब ज्वाइन किया सर?
मुझे होगा एक महीने के करीब।
अच्छा जी, फिर एक महीने में क्या कुछ कार्रवाई की आपने?
और ये मामला सिटी का है, मैं सदर एस एच ओ हूँ।
हम्म हम्म तो एक महीने में क्या कुछ किया सर आपने?
ठीक है, जो भी नियम अनुसार कार्रवाई वो कर रहे हैं।
जी सर, परिवार वालों का आरोप है कि आरोपी थानों में भी जाते हैं, सीसीटीवी फुटेज आपको चेक करने चाहिए, तो क्या कुछ कहना चाहेंगे?
परिवार वालों के जो आरोप हैं, एसपी साहब को इन्होंने कंप्लेंट दी थी, उसकी जांच बैठी हुई है,
हम्म हम्म
आरोप के ऊपर जांच चल रही है। एएसपी आईपीएस हमारे खरखोदा जी इनकी जांच कर रहे हैं, जो इन्होंने आरोप लगाए उसकी भी, और जिन मुलजिमों के नाम ले रहे हैं उन पर भी।
हम्म। सर, एक परिवार उजड़ गया है, दो बच्चे अनाथ हो गए हैं, तो जांच कब तक चलेगी? छह महीने, साल, दो साल, बताएं जरा।
नहीं, जांच जल्दी ही पूरी करते हैं हम, लंबा टाइम थोड़ा लगाते हैं जांच में, जितना जल्दी होगा उतना जल्दी निपटारा करेंगे।
तो परिवार वाले तो संतुष्ट नहीं है ना सर?
नहीं, परिवार वालों से हम मिले थे।
ये सामने मेरे पास खड़े हैं सर परिवार वाले। सर, क्या आप संतुष्ट हैं पुलिस की कार्रवाई से, क्या कहना चाहेंगे?
नहीं नहीं नहीं, हमें तो खतरा है, अभी घूम रहे बार बार मार मारने के लिए भी धमकी भी दे रहे हैं,
आगे आए, आगे आए परिवार वाले, जल्दी आगे आए जी।
धमकियाँ भी दे रहे हैं बार बार भी।
हम्म हम्म।
कोर्ट
तो जो मेन आरोपी है सर वो गिरफ्तार किए इन्होंने?
नहीं किया, बस खाली दीपक दीपक किया, अभी तक कोई नहीं किया।
आप देख सकते हैं कि सामने सदर थाना के एसएचओ जो है बचकर आपको जाते हुए दिखाई दे रहे हैं।
नो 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 हॉस्पिटल बदल लिए नो
आप देख सकते हैं कि परिवार वाले, आपको मैं दिखाना चाहूंगी कि पुलिस प्रशासन के द्वारा कहीं ना कहीं आरोपियों को बचाने का प्रयास है जो किया जा रहा है। कैमरामैन से कहूंगी इधर आपको दिखाया जाए, परिवार वाले डेड बॉडी को रख के यहाँ पर यहाँ पर अपने इंसाफ की गुहार कर रहे हैं।
नो हॉस्पिटल बदल लिए नो
इनका कहना कि जब तक शव का दाह संस्कार नहीं किया जाएगा, जब तक मुख्य आरोपी को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, जिन जिन आरोपियों के इन्होंने नाम लिए हैं अब तक एक भी आरोपी की गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। पुलिस प्रशासन यहाँ पर सिर्फ जांच का आश्वासन जो है पुलिस प्रशासन के द्वारा यहाँ पर दिया गया है। जी, क्या कहना चाहेंगे, क्या आप संतुष्ट हैं?
नो नो हॉस्पिटल बदल लिए नो ढाई महीने में अब तक किसी ने रिपोर्ट चेक नहीं करी।
हम्म
आज ये कह रहे हैं रिपोर्ट चेक कर रहे हैं, ये क्या बात है जी? मेरा बेटा था घर में पड़ा हमारे हुआ, इन नौ ढाई महीने में नो हॉस्पिटल बदल लिए, रिपोर्ट ही चेक नहीं हुई आज तक।
हम्म हम्म
ये क्या कारण है जी?
जब ये पकड़े जाएंगे जब उसको दफनाएंगे, हम इतना नहीं दफनाएंगे।
हम नहीं दफनाएंगे,
हम्म
अब यहाँ है, यहाँ से हम रोड पे भी जाएंगे,
हाँ, रोड पे चले जाएंगे, हम नहीं
जी।
हमें इंसाफ चाहिए।
दफनाएंगे, हमने इंसाफ चाहिए।
आप देख सकते हैं कि हरियाणा में अपराध दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे हैं।
हम गलत नहीं कह रहे, हमने इंसाफ चाहिए, हमने इंसाफ चाहिए,
दिन दहाड़े की युवक की अवैध शराब की बिक्री के शक में हत्या कर दी जाती है और अपराधियों को ढाई महीने हो चुके हैं, अभी तक भी पकड़ा नहीं गया है।
हमने इंसाफ चाहिए।
पुलिस आश्वासन पर आश्वासन दिए जा रहे हैं।
मेरे बच्चे अनाथ हो गए,
एक माँ किस तरीके से विलाप करते हुए, परिवार वाले किस तरीके से विलाप करते हुए आप देख सकते हैं।
मेरे छोटे छोटे बच्चे अनाथ हो गए, मेरे को न्याय चाहिए, मेरे को न्याय चाहिए, हाँ, मेरे को न्याय चाहिए।
दो बच्चे अनाथ हो गए हैं। यहाँ पर अगर बैंयापुर लहराना की बात करें तो अवैध शराब की बिक्री पूरे जोरों शोरों से यहाँ पर होती है। पुलिस प्रशासन भी यहाँ पर कोई कार्रवाई करता हुआ हमें नजर नहीं आता है।
हमने फालतू कुछ नहीं चाहिए, हम न्याय चाहिए बस हमें फालतू कुछ नहीं चाहिए।
अभी क्या आश्वासन दिया पुलिस वालों ने?
हाँ अब ये कह रहे अभी।
हम तो यही बोल रहे हैं इनके बस की नहीं है तो हम पकड़ के दे उनको।
हम्म,
हाँ हमारे हाँ।
बोल दो हमारे बस की नहीं हम पकड़ के देंगे उनको फिर।
हम्म,
हम्म हाँ।
हमारे सामने घूम रहे रोड पे बैठे रहते ठेकों बैठे रहते दारू पीते रहते खुले हम।
जहाँ एक तरफ परिवार वालों का कहना कि अपराधी इनके सामने खुलेआम घूम रहे हैं, वहाँ पर पुलिस वाले कह रहे हैं कि अभी जांच का विषय है। चलिए बात करने की कोशिश करते हैं अभी। सर फिर क्या करें परिवार वाले, अगर हड़ताल करें, रोड जाम करेंगे तो कैसे क्या करेंगे आप?
नहीं, कानून तोड़ना तो किसी को अलाउड नहीं है। हड़ताल क्यों करें? कार क, क,
तो सर अपराधी तो खुलेआम घूम रहे हैं, इनका कहना ये तो अन्याय हुआ ना परिवार के साथ।
नहीं, हमने छह आदमी गिरफ्तार करके जेल भेजे हुए हैं।
सर मेन तो कोई भी गिरफ्तार नहीं हुआ ना।
जो बकाया हुआ है, जो उन पर जांच चल रही है और लगे हुए हैं गिरफ्तारी के, बहुत जल्दी उनको गिरफ्तार करेंगे।
सर एक बात बताइए मुझे, आपने औरों को तो पकड़ लिया, मेन पे जांच चली हुई है, समझ में नहीं आया सर ये।
हमने न्याय चाहिए मेरा बेटा पड़ा है घर में।
देखो, दो चीजें हैं, अगर हमारे ऊपर कोई बात आती है तो हमारे अधिकारी बड़े आईपीएस लेवल के काम कर रहे हैं, अगर हम कहीं गलत हो तो जांच करके बताएंगे, उसको थोड़ा छोड़ा जाएगा किसी को।
हमने न्याय चाहिए न्याय चाहिए।
सर इनको पहले भी धमकियां लगातार मिलती रही हैं, अब मर्डर मतलब मर्डर हो गया, इतनी बुरी तरीके से युवक को पीटा गया कि आज वो मतलब उसकी मृत्यु हो गई है। आगे भी कुछ हो सकता है परिवार के साथ, क्या आप जिम्मेवारी लेंगे?
हमने इस चीज का उस उसके लिए हम सुरक्षा के लिए खड़े हैं।
हाँ।
पर
सुरक्षा नहीं ज़िम्मेदारी। ज़िम्मेदारी जैसे उनकी ले रहे हो आप हमारी भी लो। जैसे उनकी ले रहे हो आप हमारे बच्चों की भी लो। छोटे छोटे बच्चे अनाथ हुए हैं। हमने न्याय चाहिए हमें बस फालतू कुछ नहीं चाहिए। हमें न्याय चाहिए मेरे बच्चे अनाथ हो गए। हमने न्याय
आप
उठा के लाओ उनको।
चाहिए।
देख सकते हैं कि शांति और सुरक्षा की जिम्मेवारी पुलिस की होती है और आप देख सकते हैं पुलिस प्रशासन यहाँ पर
उठा के ले आओ उठा के ले आओ। हम इतना नहीं दफनाएंगे।
हम दफनाएंगे नहीं
कोई भी यहाँ पर
हम
इतने।
जवाब देने से बच रहे हैं और बार बार आप देख सकते हैं उधर
दफनाएंगे नहीं। हम दफनाएंगे नहीं इतना नहीं आओगे।
किस तरीके से सवालों से बचकर पुलिस प्रशासन, क्योंकि मेन अपराधी जो अभी खुले घूम रहे हैं और अभी बाकी बाकी जो साथ में उनके आए हुए थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन कोई भी यहाँ पर हमें <clears throat> जिससे पेरेंट्स उनके सेटिस्फाई हो ऐसा कोई भी जवाब यहाँ पर नहीं दिया गया।
हम नहीं दफनाएंगे इतना नहीं न्याय मिलेगा हमें। हम नहीं दफनाएंगे अपने बच्चे को।
जी
अपने बच्चे को नहीं दफनाएंगे इतना हमने न्याय नहीं मिलेगा। इतना हमने न्याय ढाई महीने हो गए हमने इंतज़ार करते करते अपने बच्चे का।
बहुत ही गलत, बहुत ही अन्याय जो पीड़ित परिवार के साथ यहाँ पर हो रहा है। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, जो भी हमारे साथ लाइव जुड़े इस वीडियो को इतना शेयर करें ताकि सरकार तक ये बात पहुँचे और ऐसे अधिकारियों पर कार्रवाई हो सक, हो, हो सके।
आज आखिरी विश्वास नहीं रहा उनका। हमने न्याय चाहिए।
इनको सस्पेंड किया जाना चाहिए। किस तरीके से अपराधी खुलेआम घूम रहे हैं और अभी तक इनका यही कहना कि जांच का विषय, जांच का विषय ढाई महीने हो चुके हैं। आखिर सबसे बड़ा सवाल यहाँ पे ये खड़ा होता कि कब अपराधी पकड़ा जाएगा?
मेरे बच्चे अनाथ हो गए छोटे छोटे।
क्या ऐसे ही बच्चों को, क्या ऐसे ही हत्याएं होती रहेंगी?
किसका क्या बिगड़ा?
क्या ऐसे ही अपराधी खुलेआम घूमते रहेंगे?
सब खुले फिर रहे हैं।
हमारा हरियाणा किस तरफ जा रहा है आप देख सकते हैं पीड़ित परिवार यहाँ पर।
सब पुलिस वाले बैठे हैं। मेरे बच्चे अनाथ हो गए छोटे छोटे।
जब पकड़े जाएंगे जब एक आधा और हमने मार देगा ना वे जब
हाँ
जी
पकड़ेंगे उनको ये इतने नहीं पकड़ेंगे।
हाँ।
क्यों वे आएंगे हमारे सामने? हमारा बर्दाश्त नहीं होगी हमारे सामने आओगे तो हम वे तो घूम रहे बदमाश है वे तो हथियार रखते चौबीस घंटे अपने साथ में।
हमारे बच्चे अनाथ हो गए। हाँ हाँ हाँ।
कभी कहीं बढ़ जाते कभी कहीं बढ़ जाते हथियार ले ले गए मैं
गरीब आदमी के साथ कहाँ से हथियार आएँगे? ज़बरदस्ती हथियार लगाते हैं।
सोनीपत के लहराना गाँव से बहुत ही दुखद घटना।
अरे मेरे को ज़बरदस्ती उठा के रिमांड करके मेरे पे ज़बरदस्ती खेतों में ले जाके मेरे पास हथियार दिखा दिया पैसे बरामदी करवा दिए मेरे पास कुछ था ही नहीं जो मैं अपने घर से गया हूँ मैं सीधा थाने में खुद।
हाँ, ज़बरदस्ती। हाथ में दे दिया। हाँ भर दिया। हाँ भर दिया। हाँ।
आप देख सकते हैं कि गरीब आदमी के लिए इंसाफ पाना हरियाणा में बहुत मुश्किल हो गया।
हाँ भर दिया। हाँ भरवाया मेरे बच्चे से।
ज़बरदस्ती इन पर इल्ज़ाम लगाया गया। इनका कहना कि ज़बरदस्ती इनको उठाकर ले जाया गया, ज़बरदस्ती इनके पास हथियार दिखाए।
रात को ग्यारह बजे मुझे खेत में ले जाके खेत में कट्टा दिखाते मेरे पे वहाँ से।
ग्यारह बजे खेत में ले जाकर हथियार दे दिया हाथ में बच्चे को।
बोले
क्रॉस क्रॉस मुकदमा आपकर कर दिया।
एक तो मार दिया दूसरे के हाथ में हथियार दे दिया।
हाँ करो उस मुकदमा।
हम्म, हम्म, हम्म,
हम्म। आए आने दो।
जी जी।
हमने न्याय चाहिए हमने फालतू कुछ नहीं चाहता।
तो क्या रहा सर क्रॉस मुकदमे में आपका?
अपने दौर से लगा दिया उन्होंने पैसे भी लगा दिए और हथियार लगा दिए मेरे पास।
हमारे बच्चे अनाथ हो गए। हाँ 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 हम्म।
ये हथियार ले रहा था ये। मेरे पास कोई हथियार नहीं मैं अपने घर से गया हूँ। मेरे घर वाले मेरे को थाने में लेके गए पूछताछ करवाने के लिए वहीं पे बिठा लिया मेरे को।
वहाँ से बिठा के हथियार लगा दिया है।
आप देख सकते हैं कि जहाँ एक परिवार ने अपना बेटा खो दिया, दूसरे बेटे को किस तरीके से उठा लिया जाता है, उस पर इल्ज़ाम लगाए जाते हैं।
हम्म हाँ।
<coughs> ज़बरदस्ती उसके पास जो है
ये है ये है कानून का काम।
हथियार दिखाए जाते हैं।
हम्म, ये है कानून का काम।
आप देख सकते हैं कि हरियाणा, हमारा हरियाणा किस तरफ़ जा रहा है। एक मैडम थी, मैडम सामने आई जरा।
हाँ हाँ।
जी, क्या कहना चाहेंगे मैम?
मैडम बस कुछ नहीं, इसमें जो भी हुआ है पीड़ित परिवार के साथ बिल्कुल गलत हो रहा है, सरासर नाइंसाफी हो रही है, हर तरीके से जो है पीड़ित परिवार को दबाया जा रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म,
मतलब लग ही नहीं रहा कहीं पे भी मतलब न्याय कहीं से मिलेगा, क्योंकि पूरे दो महीने से ज़्यादा का समय हो चुका है।
हम्म,
नहीं मिला।
इसमें इन इनको जो है कम से भी कम तीस पैंतीस बंदे थे ये, चार गाड़ियों में भर के आए थे, जिसमें दो स्कॉर्पियो, एक बलेरो, एक सेंट्रो, पाँच दुपहिया वाहन बताए जा रहे हैं, जिसमें से एक दुपहिया वाहन जो है हमने मौका से बरामद भी कराया है।
हम्म, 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 हम्म।
उसके बावजूद भी मालिकों का पता लगा के ऑनरों को जो है वो करवा के इन्होंने आज तक भी ना उन वाहनों की बरामदगी की और ना ही जो मेन एक्यूज्ड जो हैं उनको आज तक भी इन्होंने गिरफ्तार किया। दो महीने से लगातार जो है हम अ, ये लगा लो प्रशासन के संपर्क में है कि आप लोग काम करें और आप लोग अरेस्ट डालें करें, लेकिन कुछ भी नहीं कर रहे हैं ये लोग।
मैडम वीडियो में जिस तरीके से हमने वीडियो देखी, काफ़ी बुरी तरीके से जो है युवक को पीटा गया है, मतलब लठियों से उसके यहाँ पर पसली पे मार मार के ऐसे पूछा जा रहा है कि बता फिर फिर शराब बेके बेके दोबारा से शराब है शराब की बिक्री करेगा, दोबारा से अवैध शराब की बिक्री करेगा।
वीडियो तो इन्होंने भी देख रखी है। वीडियो तो इन्होंने भी देख रखी है। वीडियो तो इन्होंने भी देख रखी है।
मैम क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
देख रखी है।
मैडम ये शराब की बिक्री वाला कोई वो नहीं था, ये जो शौकीन था इसने पहले अपने शराब के ठेके में पार्टनरशिप की हुई थी सरकारी में, और जो ये एक्यूज्ड हैं ये
हम्म, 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 हम्म,
वीडियो दिखा दे मोनिका।
काफ़ी टाइम से पूरा गांव जानता है इस चीज़ को, पिछले 20-25 सालों से ये लोग जो है अवैध शराब की बिक्री करते थे।
हम्म, हम्म,
और इस बार जैसे जो कानून या ये कहें सरकार ने जो नियम निकाला, सरकार के नियम के हिसाब से जो
हम्म, हम्म, हम्म,
दिखा दो बहन जी एक बार।
मतलब पूरी बेल्ट जो खरीदी जानी थी वो वहाँ तक उनको ये लगा कि भाई चलो हम भी छुटा लेंगे, तो बोली ज़्यादा निकल गई, इन्हों ये लोग जो है वो नहीं कर मतलब बोली वहाँ तक लगा नहीं पाए, बोली जो है लगा नहीं पाए, लगा नहीं पाए तो बाद में वो ये प्रेशर करने लगे भाई ठेके हमने जो है हमने खरीदे हैं,
हम्म, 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 वीडियो दिखाएं मैम जल्दी। हाँ जी। हम्म।
मेरे तो डेढ़ है ना।
तुम हमारे यहीं से अगर तुम मतलब अपने पर्सनल यूज़ के लिए भी आप अगर शराब यूज़ करेंगे तो वो
आपके पास ही वो ये वही ये रही वीडियो राइट
हम्म।
भी हमारे ठेकों से करेंगे, आप कुछ नहीं कर सकते।
ये वीडियो। ये वीडियो है ये।
मामला तो ये जो है यही था।
हम्म। वीडियो में आप देख सकते हैं कितनी बुरी तरीके से युवक को पीटा जा रहा है, आप देख सकते हैं सरेआम किस तरीके से युवक को मारा जा रहा है।
देखो मेरा बच्चा देख कैसे मार रखा है।
दोस्तों आपकी शेयरिंग रुकनी नहीं चाहिए, किसी गरीब को इंसाफ दिलाने का मामला है।
आए मेरा बच्चा मार दिया।
इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए ताकि पूरे हरियाणा में ये खबर आपकी छोटे
हाँ, मार दिया।
अ, जी।
छोटे थोड़े शब्दों में जी।
अ, देखिए सारी कहानी जो है मेरे जितने भी पीड़ित परिवार है उन्होंने बता चुके हैं।
हाँ वो तो बता चुके हैं सर, क्या कुछ कार्रवाई अब आपके द्वारा आगे रहेगी ये बताइए।
अ, अगर ये पुलिस प्रशासन जो अभी कोई कार्रवाई नहीं करेगा तो हमने इनको नौ बजे तक का सुबह का अल्टीमेटम दिया है।
हम्म। जी।
अगर सुबह नौ बजे ये लोग नौ बजे तक इन्होंने दोषियों को गिरफ्तार नहीं किया तो नौ बजे हमारे परिवार के लोग, पीड़ित लोग और जितने भी यहाँ के गांव के लोग हैं उन्होंने हमारा पूरा साथ देने का वायदा किया है।
हम्म। जी जी। हम्म।
तो जो भी मिलकर के फैसला हम उस पर आगे बढ़ेंगे, लेकिन हम झुकेंगे नहीं जब तक ये गिरफ्तार नहीं हो जाते, मुख्य अपराधी इसमें गिरफ्तार नहीं हो जाएंगे तब तक हम पीछे नहीं हटने वाले।
हम्म। मेन अपराधी। जी। जी। बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से युवक को लराड़े गांव में बुरी तरीके से मार पी मारा पीटा गया और आज उस युवक की मौत हो जाती है।
हाँ न्याय चाहिए हमने, इतने पीछे नहीं हटेंगे हम। हम न्याय चाहिए हमने, हम पीछे नहीं हटेंगे इतना।
पूरा गांव यहाँ पर इकट्ठा है। इनका कहना कि जब तक मेन अपराधी को गिरफ्तार नहीं किया जाता है इसी तरीके से धरना प्रदर्शन इनका जारी रहेगा। शव का दाह संस्कार जो है नहीं किया जाएगा। कल सुबह नौ बजे तक का अल्टीमेटम सरकार को दिया गया। सोनीपत की ऐसी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय हरियाणा।